चलिए बनाते हैं बिना किसी मेहनत के जल्दी से ब्रेट पीजा की रेसिपी सबसे पहले हम यहाँ पर लेंगे कटे हुए प्याज, गाज़, शिमला मिर्च और कटे हुए टमाटर अब चाहे तो यहाँ पर कॉंज को भी बॉइल करके ले सकते हैं इन सबी को अच्छे से हम एक बार मिक्स कर देंगे और जैसी अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसके अंदर डालेंगे चिलिफलेक्स और डालेंगे काली मिर्च का पाउडर यानि कि बलैक पेपर और फिर डाल देंगे नमक, आप चाहें तो यहाँ पर औरिगेन भी डाल सकते हैं, इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हमारी स्टफिंग जो है वो रेडी हो चुकी है, चलिए अब हम बना लेते हैं इंस्टेंट सॉस, अगर आपके पास पीजा पास्ता सॉस नहीं है सो आप यह वाला इंस्टेंट सॉस फटाफिट से बना सकते हैं, सो सबसे पहले हमें लेना है सेजवान चिटनी और सेम कौन्टिटी में हमें लेना है टमैटो केचप और फिर इन दोनों को हम एक बाउल के अंतर ले लेंगे और फिर हम इसको थोड़ा सा तीखा बनाने के ल और फिर हमने जो अभी इंस्टेंट सॉस बनाई है उसको हम एक एक चमच ब्रेट के ऊपर डाल देंगे अच्छे से सॉस को डालने के बाद फिर हम सॉस को ब्रेट के ऊपर अच्छे से इवनली स्प्रेट कर देंगे अच्छे से सॉस को हमने अभी स्प्रेट कर दिया है और जादा बनाना हो तो आप जादी कॉंटिटी में ले सकते हैं और यहां पर मैंने लिया है एक कप मॉजलेला चीज अगर आप चाहे तो यहां पर मॉजलेला चीज के जगापर क्यूब वाले प्रोसेस चीज का भी यूज कर सकते हैं और मॉजलेला चीज से चीज पूल जादा चाहता है सो अब ट्राइ करना मॉजलेला चीज यूज करने का और यह देखिए हमारा ब्रेड पीज अच्छे से एसेंबल हो चुका है इसको आप हम बेक कर लेंगे अगर आप चाहे तो ओवन में माइक्रोवेव में इसको बेक कर सकते हैं या फिर मेरी तरह पैन में भी आप इसको बेक कर सकते हैं बस बटर को चीज से स्प्रेड कर देना है और लो फ्लेम पर इसको टू मिनिट या फिर वन मिनिट तक ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी होने तक और चीज मेल्ट होने तक हम इसको बेक कर लेंगे और ये देखिए हमारा टेस्टी चीजी ब्रेड पीजा रेड़ी बहुत ही एजी रेसिपी है आप इसको शाम के नास्ते में बना सकते है बच्चों को तो ये रेसिपी काफी सादा पसंद आने वाली है और इसका चीज पुल भी काफी अच्छा है एक एजी रेसिपी है आपको इसे जरूर ट्राइ करनी चाहिए अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और ऐसी ही और रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए